हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरी चैनल हेल्दी लाइफ में। दोस्तों, an apple a day keeps doctor away English का एक बहुत ही प्रसिद्ध वाक्य है, जिसके हिसाब से हर दिन सेब फल के उपयोग से डॉक्टर को दूर रखा जा सकता है। सेब फल स्वाद में बेहतरीन होने के साथ साथ कई प्रकार के पोषक तत्वों से भरा हुआ है। सेब फल को सीधे ही खाया जा सकता है या फ्रूट सलाद का हिस्सा भी बनाया जा सकता है। इसे नियमित तौर पर अपनाने के अनगिनत फ़ायदे हैं। इसे अपनी डाइट का हिस्सा बनाने के लिए आप एक और तरीका अपना सकते हैं और वह तरीका है इसको जूस के रूप में इस्तेमाल करने का। सेब के सबसे स्वास्थ्यवर्धक और विभिन्नताओं से भरा हुआ फल समझा जाता है। इसके जूस को सारी दुनिया में काफ़ी मात्रा में उपयोग किया जाता है। यह बड़े पैमाने पर पसंद किया जाता है। यह बाज़ार में रेडीमेड भी उपलब्ध है, परंतु घर पर बने जूस के तौर पर इसका इस्तेमाल करने से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। तो दोस्तों, आज के ये वीडियो में हम सेब के फ़ायदों के बारे में चर्चा करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप इस चैनल पर नए हैं तो कृपा करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकॉन यानी कि घंटी के बटन को दबा दीजिए, जिससे आने वाले मेरे सभी वीडियोस की आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेगी। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जो दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं सेब के फ़ायदों के साथ। नंबर वन, वज़न कम करने के लिए। दोस्तों, सेब पॉलीफेनॉल्स, डाइटरी फाइबर्स, कैरोटीनॉइड्स के कई पोषक तत्वों से भरपूर है। इसमें मौजूद पॉलीफेनॉल्स शरीर में एंटी ओबेसिटी गुणों की तरह काम करते हैं। यह शरीर से फ्री रेडिकल्स और मोटापा बढ़ाने वाले टिश्यू को कम करते हैं, जिससे आपको वजन कम करने में मदद मिलती है। नंबर टू, कैंसर से बचने के लिए। दोस्तों, शोध में पाया गया है कि कैंसर से लड़ने में भी सेब खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। सेब के गुण आपको एक नहीं बल्कि कई तरह के कैंसर से बचा सकता है। इनमें प्रोस्टेट, लंग्स और ओवरी कैंसर के साथ कॉलन और ब्रेस्ट कैंसर भी शामिल है। इसके एंटीऑक्सीडेंट गुण फ्री रेडिकल्स को कम करते हैं और कैंसर कोशिकाओं को बढ़ने से रोकते हैं और शरीर में डिटॉक्सिफाइंग एंजाइम को बढ़ाने का काम करते हैं। नंबर थ्री, मधुमेह के लिए। दोस्तों, एक वैज्ञानिक अध्ययन के अनुसार साबुत फल जैसे सेब के सेवन से डायबिटीज़ के खतरे को कम किया जा सकता है। इसमें मौजूद फाइबर खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और अच्छे कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाकर मधुमेह को कम करने में मदद कर सकता है। Number four, gall bladder stone के लिए। दोस्तों, आमतौर पर गोल ब्लैडर स्टोन छोटे-छोटे सख्त कणों के रूप में ब्लैडर में कोलेस्ट्रॉल और बिलीरुबिन के अधिक जमाव के कारण बनते हैं। यह समस्या उन लोगों को ज़्यादा होती है जिनका वजन ज़रूरत से ज़्यादा होता है। ऐसे में फाइबर युक्त आहार जैसे सेब का सेवन करने से आपको वजन कम करने में मदद मिल सकती है, जिससे गॉल ब्लैडर स्टोन से आराम मिल सकता है। नंबर फाइव, रोग प्रतिकारक क्षमता को बढ़ाने के लिए। दोस्तों, सेब के फायदे और गुण आपकी रोग प्रतिकारक क्षमता के लिए सहायक है।
इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो आपके शरीर को ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के दुष्प्रभाव से बचाते हैं। इसके अलावा इसमें ऐसे गुण होते हैं जो कोशिकाओं की क्षति से बचाकर प्रतिरोधक क्षमता के लिए सहायक के रूप में काम करते हैं। इसके अलावा सेब में फाइटोकेमिकल मौजूद होते हैं जो इम्यून प्रतिक्रिया को रेगुलेट करके उसे मजबूत बनाते हैं। नंबर सिक्स, सफ़ेद दांत के लिए। दोस्तों, आपको सेहत के लिए सेब की जानकारी तो होगी, लेकिन क्या आपको पता है कि सेब के गुण आपके दांतों को सफ़ेद करने में भी मदद कर सकते हैं? सेब में मैलिक एसिड होता है जो प्राकृतिक रूप से दांतों को सफ़ेद करने का काम कर सकता है। नंबर सेवन, कोलेस्टेरॉल के लिए। दोस्तों, सेब के सेवन से आपको कोलेस्ट्रॉल कम करने में मदद मिल सकती है। इसके कोलेस्ट्रॉल को कम करने वाले प्रभाव बुरे कोलेस्ट्रॉल यानी कि एलडीएल को कम करके अच्छे कोलेस्ट्रॉल यानी कि एचडीएल को बढ़ाते हैं। इसके साथ ही यह आपको बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल के स्तर की वजह से होने वाले हृदय रोग से भी हृदय रोग से भी बचाता है। नंबर नाइन, अस्थमा के लिए। दोस्तों, अगर आप अस्थमा से ग्रसित हैं तो सेब खाने के फ़ायदे मिल सकते हैं। सेब फ्लेवोनॉइड से समृद्ध होते हैं। फ्लेवोनॉइड को अस्थमा से आराम दिलाने में लाभदायक माना गया है। फ्लेवोनॉइड में antioxidant, anti allergic, anti inflammatory गुण होते हैं और ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बेहतर बनाते हैं। साथ ही इसमें एंटी अस्थमेटिक गुण भी पाए जाते हैं जो अस्थमा के खतरे को कम कर आपको बेहतर तरीके से सांस लेने में मदद कर सकते हैं। नंबर नाइन, अल्जाइमर के लिए। दोस्तों, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के कारण अल्जाइमर जैसे न्यूरोडीजनरेटिव रोग हो सकते हैं। वहीं अब तक आपको सेब की जानकारी से यह तो समझ आ ही गया है कि यह एंटीऑक्सीडेंट गुण से भरपूर होता है। ऐसे में एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर फलों का सेवन आपको इन रोगों से बचाने में सहायक साबित हो सकता है। सेब का जूस ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है और आपको अल्जाइमर से बचा सकता है। नंबर टेन, आंतों के लिए। दोस्तों, आंतों के लिए वो खाद्य पदार्थ अच्छे माने जाते हैं जो फाइबर से भरपूर होते हैं। आंत से जुड़ी कई समस्याओं के लिए फाइबर का सेवन करने की सलाह दी जाती है। माना जाता है कि शरीर में डाइटरी फाइबर की कमी से इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, आंत में होने वाली समस्या जैसे पेट दर्द, कब्ज व दस्त हो सकते हैं। जैसा कि सेब की जानकारी में हम आपको बता चुके हैं कि सेब डाइटरी फाइबर से भरपूर होता है, तो ऐसे में सेब खाने के फ़ायदे काम कर सकते हैं। नंबर इलेवन, लीवर के लिए। दोस्तों, सेब खाने के फ़ायदे की बात करें तो यह शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालकर आपके लीवर को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। सेब के एंटीऑक्सीडेंट गुण शरीर में डिटॉक्सीफाई एंजाइम का प्रवाह बढ़ाते हैं। यही वजह है कि सुबह उठकर एक सेब खाने की सलाह दी जाती है। इससे आपके लीवर को साफ करने में मदद मिलती है। नंबर ट्वेल्व, पाचन शक्ति बढ़ाने के लिए। दोस्तों, सेब को डाइटरी फाइबर का अच्छा स्रोत माना जाता है। फाइबर बाइल जूस को प्रेरित करता है, जिससे पाचन शक्ति बेहतर होती है। ऐसे में कहा जाता है कि सेब के गुण आपको खाना पचाने में मदद कर सकते हैं। नंबर थर्टीन, रक्त संचार के लिए।
दोस्तों, सेब में आयरन की भरपूर मात्रा पाई जाती है। वही रक्त के वही रक्त के लिए आयरन जरूरी खनिज माना गया है। यह शरीर में हीमोग्लोबिन बनाता है। हीमोग्लोबिन लाल रक्त कोशिकाओं में मौजूद एक प्रोटीन होता है जो फेफड़ों से ऑक्सीजन पूरे शरीर में पहुंचाने का काम करता है। हम कह सकते हैं कि यह प्रक्रिया बेहतर रक्त संचार को बढ़ावा देने का काम करती है। हालांकि सीधे तौर पर रक्त संचार के लिए सेब कितना कारगर है, इस पर अभी और शोध होने की आवश्यकता है। नंबर फोर्टीन, हड्डियों के लिए। दोस्तों, हड्डियों के लिए कैल्शियम और फास्फोरस दो बहुत दो बहुत महत्वपूर्ण पोषक तत्व होते हैं। हड्डियों को बनाने में इन दोनों तत्वों की अहम भूमिका होती है। इन दोनों पोषक तत्वों की पूर्ति से ऑस्टियोपोरोसिस का खतरा कम किया जा सकता है। ऑस्टियोपोरोसिस ऐसी स्थिति है जो हड्डियों को कमज़ोर करती है, जिससे हड्डियां आसानी से टूट सकती है। ऐसे में सेब खाने से फ़ायदे होते हैं इसमें, क्योंकि इसमें कैल्शियम और फास्फोरस की भरपूर मात्रा पाई जाती है। नंबर फिफ्टीन, आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए। मित्रों, कई बार लोगों को कम रोशनी में ठीक से दिखाई नहीं देता है। यह विटामिन ए की कमी से हो सकता है। शोध से पता चला है कि विटामिन ए की कमी से निक्टलोपिया यानी कि रतौंधी हो सकता है। इससे बचने के लिए आप सेब का सेवन कर सकते हैं। यह विटामिन ए से समृद्ध होता है और आपकी आंखों की रोशनी बढ़ाने में मदद कर सकता है। नंबर सिक्सटीन, काले घेरों के लिए। दोस्तों, सेब खाने के फ़ायदे आपकी आंखों के नीचे के काले घेरे को हटाने में भी मिल सकते हैं। सेब विटामिन ए से समृद्ध होता है। शोध में पता चला है कि विटामिन ए त्वचा में कोलेजन को बढ़ाने में मदद करता है और मेलेनिन की मात्रा कम करता है। इसके परिणाम स्वरूप विटामिन ए काले घेरे कम करने में मदद कर सकता है। नंबर सेवनटीन, विटामिन सी का स्रोत। दोस्तों, शरीर के लिए विटामिन सी के कई लाभ है। यह घावों को भरने में मदद करता है, दांतों और हड्डियों को मजबूत बनाए रखता है और आयरन को शरीर में अवशोषित होने में मदद करता है। इसके साथ ही यह एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, जो शरीर को फ्री रेडिकल्स के दुष्प्रभाव से बचाता है। फ्री रेडिकल्स से बचाकर विटामिन सी आपको बढ़ती उम्र के लक्षण, हृदय रोग, आर्थराइटिस और कैंसर के खतरों से भी बचा सकता है। सेब में भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। ऐसे में सेब खाने के फायदे से आप विटामिन सी के लाभ भी पा सकते हैं। नंबर एटीन, त्वचा के लिए। दोस्तों, धूप और प्रदूषण की वजह से टैनिंग और निखार कम होना आम बात है। सूरज की हानिकारक किरणें टैनिंग का कारण बन सकती है और प्रदूषण त्वचा पर ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को बढ़ाता है। इससे बचने के लिए आपको सेब खाने के फायदे हो सकते हैं। इसमें विटामिन सी पाया जाता है जो एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है। यह सूर्य की हानिकारक किरणों से त्वचा का बचाव कर टैनिंग के प्रभाव को कम कर सकता है।
नंबर नाइनटीन, एंटी एजिंग के लिए। दोस्तों, त्वचा पर बढ़ती उम्र के लक्षण सिर्फ उम्र की वजह से ही नहीं बल्कि और भी कारणों की वजह से दिख सकते हैं। इन कारणों में यूवी किरणों के हानिकारक प्रभाव, प्रदूषण, धूम्रपान, पोषक तत्वों की कमी और नींद की कमी भी शामिल है। यहाँ सेब की जानकारी आपके लिए लाभकारी हो सकती है। सेब में ऐसे कई विटामिन पाए जाते हैं जो एंटी एजिंग गुणों की तरह काम करते हैं, जैसे विटामिन ए, सी और ई। ये सभी एंटीऑक्सीडेंट तत्व होते हैं जो बढ़ती उम्र के लक्षणों जैसे झुर्रियाँ और महीन रेखाओं से रोकते हैं। नंबर ट्वेंटी, यूवी किरणों से बचने के लिए। दोस्तों, सूरज से निकलने वाली पराबैंगनी विकिरण यानी कि अल्ट्रावायलेट रेडिएशन आपकी त्वचा के लिए नुकसानदायक हो सकती है। इसकी वजह से कम उम्र में ही चेहरे पर बढ़ती उम्र के लक्षण दिखने लगते हैं। साथ ही इसकी वजह से त्वचा का रंग काला पड़ता है, स्किन कैंसर का खतरा बढ़ता है और इसकी वजह से होने वाला ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस स्वस्थ कोशिकाओं को भी नुकसान पहुंचाता है। ऐसे में सेब के फ़ायदे और गुण आपकी मदद कर सकते हैं। जैसा कि सेब की जानकारी में हमने बता ही चुके हैं कि यह विटामिन सी और विटामिन ई का अच्छा स्रोत है। ये दोनों विटामिन प्रभावशाली एंटीऑक्सीडेंट माने जाते हैं जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करके आपको यूवी किरणों के दुष्प्रभाव से बचाने में बहुत ही लाभदायक साबित हो सकते हैं। तो दोस्तों, सेब के फ़ायदे जानने के साथ साथ इससे इसके नुकसान या साइड इफ़ेक्ट जानना भी उतना ही ज़रूरी है। तो आइए उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। दोस्तों, सेब का सेवन वैसे तो सुरक्षित है, लेकिन अधिक मात्रा में खाने से आपको सेब के नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। कई लोगों को कुछ फलों के पराग से भी एलर्जी हो सकती है, जिसे चिकित्सकीय भाषा में पोलन एलर्जी कहा जाता है। कई लोगों को सेब का अधिक सेवन करने से एलर्जी हो जाती है, जिसके लक्षण कुछ इस प्रकार होते हैं: होठों में सूजन, जीभ में सूजन, गले में सूजन, फीवर, तीव्र ग्रहिता यानी कि चेहरे पर सूजन। अगर आप सेब के नुकसान को महसूस करते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें और आवश्यक ट्रीटमेंट लें। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आज का ये वीडियो देखने के बाद आपको सेब के फ़ायदे और नुकसान यानी कि साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बहुत ही उपयोगी जानकारी मिली होगी मिली होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों और परिवारजनों में इसे शेयर कीजिए। यदि आप अन्य कोई सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनाना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में लिखिए, मैं वो सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। Thank you.